ओम स्रीगनी सायनम दोस्तो एश्प्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एक इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 मई गुरुवार के रासी फल के बारे में की यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारी इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तो इस समय आप निवेस का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेस कर आर्थिक इस्तिति को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तो साती सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभवना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बद आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुतसाहित करेंगी आपको अपने कारशित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक द्रश्टिकोंड से आपके लिए बहुती अच्छा समय है क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तो साती साथ आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे परणामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहार आ जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं अज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच यंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यता विवाद में फस सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों क को भी किसी प्रकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती हैं इसलिए दोस्तों तैयार हो जाईए और संभवनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय हैं इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परेशानी हो सकती हैं इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुबव व्यक्ति से सला लेने की आवशक्ता पड़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिससे सारारिक तथा मांसि रूप से आज आप ऐस्वस्त का अनुबब कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं शकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को ले परिवारिक जीवन में आज चिंताओं के वरद्दी हो सकती हैं लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याएं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तों बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तों आपके प्रेम जीवन में आज बहार आएगी आपको जरूत हैं तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाइत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे क के पेर्टी सानभूती आज हो सकती हैं। तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं। दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे। और आपके प्रेम जीवन में सांती, सदबाब रोमान्स आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छेतर में आज वातावरण आपके अनुकूल रहेगा और शैकरिमियों का आज आपको भरपूर शैयोक ट्राप्त होगा जिससे सभी कार्रे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने केरियर और बिजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे या दोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा दहन लाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जह दोस्तो भार की कंपणियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभाव ना है, साथी साथ विध्यारतियों के लिए भी आज का दिन मिला-जुला रहने वाला है, कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज का स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपकी स्वास्थ में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दोरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानियां कु स्वस्त रहें दोस्तों बात के लेते हैं आज आपके लिए विशेश हो पाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्रीहरी विश्नुजी का इसमरन करते हुएं किसी बुजुर्ग ब्रहम्मन को भूजन अवश्य कराएं और अप अपनी अपनी मन मनों काम नए बागे जया दोस्तों ऐसा करने से भगवान श्रीहरी विश्न जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो विब आपके बातो चले जाएंगे दोस्तों बगवान श्री हरी विष्णु जी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्ची दिल से कमेंट स्बोक्स में जैस श्री हरी विष्णु अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद